नमस्कार, आप देख रहे हैं News24, मैं हूं आप सभी के साथ विपनेश माथुर और breaking with agenda में स्वागत है आप सभी का। breaking with agenda में आज चर्चा ये होगी कि क्या आज संसद में Rahul Gandhi माफी मांगेंगे या फिर से अडानी और PM modi के रिश्तों पर सवाल खड़े करेंगे। आज पांचवें दिन देश की संसद फिर मर्यादाओं को तार-तार कर जनता के मुद्दों को लाचार करके फिर हंगामे की भेंट चढ़ जाएगी। चर्चा इसीलिए आज की अहम है। कल Rahul Gandhi विदेश से लौटे और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपने विदेश में दिए बयान पर कहा कि उन्होंने कुछ भी देश विरोधी नहीं बोला है, कुछ ऐसा नहीं कहा है और अगर संसद में बोलने का मौका दिया जाएगा तो हर बात का मैं जवाब दे दूंगा। लेकिन एक बात फिर उन्होंने बोल दी है कि लगता नहीं है कि मुझे संसद में बोलने का मौका दिया जाएगा। तो राहुल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद bjp ने उन्हें घेर लिया है और कहा कि Rahul Gandhi ने अब तक देश विरोध बयान के लिए माफी नहीं मांगी है और राहुल झूठ बोलकर देश को गुमराह कर रहे हैं। Rahul Gandhi के माफीनामे के लिए bjp ने बड़ा कैंपेन चलाने का भी ऐलान कर दिया है। यानी संसद के पांचवें दिन भी माफी मांगने की जिद और जेपीसी की मांग की भेंट ये सदन चढ़ सकता है। और संसद में इस हंगामे के बीच आज दूसरी सियासी घटनाएं भी घट रही हैं, जिनका असर भी देश की सियासत और 2024 के चुनावों पर पड़ना तय माना जा रहा है। इधर अखिलेश यादव केसीआर से दोस्ती बढ़ाने के बाद आज ममता दीदी के गढ़ में अपनी पार्टी का राष्ट्रीय अधिवेशन करेंगे और इस दौरान वो ममता बनर्जी से मुलाकात भी कर सकते हैं। तो इधर आज भ्रष्टाचार के मुद्दे पर ईडी रिमांड में भेजे गए मनीष सिसोदिया की कोर्ट में पेशी करनी है और उन्हें फिर से रिमांड या न्यायिक हिरासत में भेजा जा सकता है, क्योंकि उनकी जमानत पर सुनवाई 24 मार्च को होनी है। तो 24 के चुनावी रास्ते में क्या-क्या आने वाला है, हंगामा, नारेबाजी, अपमान, भ्रष्टाचार के दम पर कौन कैसे बना रहा है सरकार, इसी मुद्दे पर करेंगे बड़े पैनल के साथ बड़ी चर्चा। लेकिन हमेशा की तरह कुछ अहम बयान, बयान पहले।
चार मंत्रियों ने मेरे ऊपर आरोप लगाया है, हाउस में आरोप लगाया है, तो मेरा हक है कि मुझे पार्लियामेंट हाउस में अपनी बात रखनी देनी चाहिए। क्लैरिटी नहीं है, मगर मुझे नहीं लगता है कि मुझे बोलने देंगे। मैं होपफुल हूं कि कल मुझे बोलने दें।
आज उन्होंने प्रेस में ऐसी कोई बात नहीं की कि उन्हें खेद है। Rahul Gandhi की आदत हो गई है, विदेश जाएंगे तो भारत के लोकतंत्र, भारत की जनता, 140 करोड़ की भावनाओं, संवेदनशीलता का अपमान।
देश को तोड़ना, देश को बदनाम करना, सैनिकों को अपमानित करना, संसद का अपमान करना, संसद यानी कि पूरे पार्लियामेंट के दोनों सदनों का अपमान करना और झूठ बोलना, ये आदत सी बन गई है।
congress के लिए छोटी बात है देश को इस तरह की भाषा बोलना। तो राहुल जी झूठ फैलाना बंद करें, देश को अपमानित करना बंद करें और जो संसद के खिलाफ झूठ बोला है उस पर आकर सदन से माफी मांगे।
हैं। केंद्र सरकार जानती है कि ऐसा कुछ नहीं बोला गया है जो देश के खिलाफ है या देश को कमजोर करता है। हमारा देश इतना कमजोर नहीं है कि एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की बयानबाजी से हमारा देश कमजोर पड़ जाएगा या कोई बाहर की ताकतें आकर हमारे देश में इन्फ्लुएंस करने लगे, लग जाएंगी।
मजबूत भारत, सशक्त लोकतंत्र और निर्णायक सरकार से भी भारत विरोधी लोगों को हमेशा दिक्कत और तकलीफ रही है। दुर्भाग्य की बात यह है कि इन देश विरोधी गतिविधियों में देश की सबसे पुरानी पार्टी congress पार्टी भी अब शामिल हो गई है। जनता द्वारा बार-बार नकार दिए जाने के बाद अब Rahul Gandhi इस देश विरोधी टूल किट का परमानेंट हिस्सा बन गए हैं।
ये तो बयान रहे जो आपने सुने, एक दूसरे पर वार किए जा रहे हैं। हमारे साथ।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.